हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि वीबो T3 लाइट फोन को आप लोग पावर ओफ कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक Vivo T3 light phone है और इस phone को जब को switch off करना है without power button मान लिजे आपका power button जो वो खराब हो चुका है power button जो वो काम नहीं कर रहे तब आप लोग अपने phone को कैसे power off करेंगे without power button पे click किये कैसे switch off करेंगे आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाई साप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसानाए वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे तो चलिए गाईस वीडियो को start करते हैं without power button अपने phone को power off करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलेगा गाईस shortcuts and accessibility का तो इस shortcuts and accessibility के option पे click करेंगे क्लिक करने के बाद नीचे स्कुरॉल डाउन करेंगे तो आपको एक option मिलेगा इस या पर accessibility का तो इस accessibility पर क्लिक कर दीजे क्लिक करने के बाद नीचे स्कुरॉल डाउन करेंगे तो accessibility menu का option है menu पर क्लिक करेंगे accessibility menu shortcut का option है इसको आपको on करना है आन करने के लिए आपपर जो फोईच है इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद थोरा सा नीचे ही आपको एक option मिलेगा allow का allow पे खलेगे got it का option हैगा got it पे click करेंगे तो यह option अन हो जाएगा on होले है आपके screen में एक shortcut button अजाएगा तो इस shortcut button पे click करेंगे power का option एका power पे click करेंगे तो देख सकती यहाँ पर से आप लोग अपने phone को power off कर सकते हो और यह जो shortcut button है guys कही पर भी आपको देखने को मिलेगा किसी का app के अंदर भी आपको यह मिलेगा अगर वीडियो पसाना हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए मिलते गलेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ